वेलकम टू माई चैनल आज आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि मैं आपको क्या सिखाने जा रही हूं कि गुलाब के बारे में ज्यादा बोलने की जरुवत नहीं है सबको पता है कि गुलाब खुस्बू में भी बहुत अच्छा होता है और उसके बहुत सारे आप यूज कर सकते हैं पहला रोज वाटर रोज वाटर तो मैं अभी बताऊंगी ही और आप पूरा पूरा वीडियो देखेंगे कि उसके बाद भी मैं कुछ आपको बताने वाली ही तो चलते हैं पहले रोज वाटर बनाते हैं। मैं आई हूं गुलाब के फूल लेने के लिए जिसे मै मैं रोज वाटर बनाऊंगी और भी बहुत सारे आइटम बनाऊंगी यह देखिए बहुत सारे गुलाब यहां खिले हुए हैं और एक डंग रियल गुलाब है बहुत खुस्बू दे रहा है इसमें मैं तोर रही हूं यह गुलाब की पंखुरी है और इसको मैं अभी साफ कर हूं सब इसमें तोड़ तोड़ के रखना है इस तरह से सारे पंखुरी को निकाल लेना है और इसके डंडल को अलग करना है सारे साफ कर लेंगे अगर खराब पंखुरी है तो उसको भी आप अलग कर देंगे इसको बाहर निकाल के रखतेंगे अच्छे वाले पंखुरी आ जो है उसमें रखेंगे यह सारे मैंने अलग कर दिया है तो अब इसमें मैं पानी डाल के इसको वोस करेंगे यह ओरिजनल गुलाब है पुरा फुस्वू दे रहा है इसको ऐसे चान लेंगे जो भी गंदगी है इसमें पाहर आदे इस तरह से यह 10-12 गुलाब के पंखुरिया है तो आप भी इतना ही लेंगे इतनी क्वांटिटी में बनाना है कम से कम 10-12 गुलाब का पंखुरी होना चाहिए मैं एक छोटा सा कटोड़ी या प्लेट रखूंगी उसके किनारे किनारे सारे पंखुरियों को डाल देंगे इस तरह से सारा यह कर लेंगे उसके बाद इसमें एक दो ग्लास कम से कम पानी रखेंगे छोटे ग्लास से दो ग्लास गैस को अन कर देंगे पानी नहीं होना चाहिए ऐसे इसको इसमें रखेंगे इसके ऊपर मैं ऐसे इसको इसके ढखकन को लगाऊंगी इसमें जो छेद है न इसको ऐसे ढख देंगे आटा से इसको चिपका देंगे ताकि इसमें से बाप बाहर ना आए और इसको ढख देंगे अब यह गरम हो रहा है मैंने ओन कर दिया है अब यह गरम हो गया है हलका हलका गरम हो गया है तो मैं आज को एकदम कम कर दूंगी मीडियम मीडियम रखें आप आज को उसके बाद मैं इसमें आईस के टुकरे डाल दूंगी ताकि नीचे भाब बनके उसमें रोज वाटर अराम से बन सके इसमें सारे बर्फ पिघल चुके हैं और मैं इसका पानी मैं बाहर निकाल लेती हूं सारे बर्फ पिघल दूसरा और आइस क्यूब डाल देंगे मैंने बड़ा सा जमा के रखा था इसमें डाल के छोड़ देंगे अभी यह और दसनेट पकेगा यह हो चुका है इसका धकन मैं खोल रही हूं और यह रोज वाटर बनकर त्यार हो गया है और यह नीचे का है तो थोड़ा ठंडा होने दे रहे हैं फिर मैं इसको दिखाती हूं आपको यह रोज वाटर त्यार हो चुका है और अभी यह गरम है तो मैं इसको ठंडा होने के लिए रख देती हूं और मैं बताई थी आपको कि और कुछ मैं बताऊंगे यह पंखुरी है और इससे यह जो पानी निकल रहा है वो देखिए यह कितना इसको फेकना नहीं है और इससे मैं अभी आपको लिप बांब बनाना बताऊंगी और यह यह और पानी था मैंने इसको अलग रखा है और यह यह आप आइस बना लेंगे आइस ट्रे में जमा लेंगे और जब भी गर्मी से धूप से आए और उसको एक आइस को निकाल के इससे आपका चेहरा साप भी हो जाएगा ठंड़क भी मिलेगी और और इसकी नेगम टाइट रहेगा एक चम्मच एक्स्ट्रा वर्जन कोकोनट एक चम्मच वैसलिंग और एक विटामिन E कैप्सुल यह विटामिन E मैं इसमें बाद में डालूंगी अभी इसको ऐसे मिलाते है जब तक यह पूरा बहुत सारा मिलाना होगा इसको बहुत मिलाना होगा जब तक यह पूरा लिप बाम की तरह एकदम मेल्क ना हो जाए और इसे आराम से आप अपने लिप में कहरें हैं पर चल्डा से और कहीं भी बाहर जाने के पहले आप इसको लगा लीब बाम वाला मेल्ट हो चुका है तो अब मैं रोज वाटर के तरफ आती हूं और वो दिखाती हूं कि कैसे यूज करना है तो पहले मैं इसमें एक जितना आपको यूज करना है न तो आप उतना लें और बाकी काच का एक बोटल में भरके रख दें इसको फ्रीज में मानिए कि आपको इतना यूज करना है तो इसे आप एक ग्लास में ले लें और उसमें यह है रोज एसेंसियल आइल इसके आप दो तीन बुंद रख दीजे इसमें डाल दीजे वाव कितना खुस्बू आ रहा है वाव मुझे तो बहुत पसंद है रोज की खुस्बू बहुत पसंद है वो चारबून डाल दीए और इसको एक कंटेनर में साफ कंटेनर में इसको डाल देंगे कि मैं भड़के पुरा कंटेनर को भड़ लिये हैं रोज वोटर से और उसमें मैंने रोज एसेंसियल डाला है इसे यह और खुस्बूदार बन गया है अब इसे आप कहीं भी जाए मेकप कर लें ये पुरा डाल ले इस तरह से और कहीं से धूप से आ रहे हैं तो आप मुझ को साफ करके फिर ऐसे कर लेंगे ये हुआ और आपको खुस्बू भी देगा और इसका फायदा भी आपको चेहरे को मिलता रहा है ये रोज वाटर को आप बंद करके यह टाइट में फ्रीज में डा करेंगे और उसमें अगर रोज एसेंसियल नहीं है तब भी आप इसको यूज कर सकते हैं आज रोज वाटर तो आप इसको रख देंगे स्टोर कर देंगे और यह काफी टाइम तक चलता है किसी में फेस पैक में और मुलतानी मिट्टी हो या बेसन का लगा रहे हैं किसी में आप इसको यूज कर सकते हैं या माल लिजए कि कहीं से आप आ रहे हैं मेकप क्लिन करना हो तो यह आपका बहुत फैले बन्हों होगा और यह बनके त्यार हो गया है तो इसमें हम अब एक विटामिन ए का कैप्सुल डाल देंगे ताकि यह लंबे टाइम तक आपका यूज हो सके यह खराब नहीं होता है और समर में भी आप यूज कर सकते हैं दोस्तों इसको ना थोड़ा सा ज्यादा चलाना होगा ताकि यह पूर्य एक साथ घुल मिल जाए और और इसका अब मैं इसको फ्रीज में रख देंगे यह जो रोज के पंखुरियों से जो पानी जो बचा था ना उसको मैं ऐसी जमा के आइस बना लूगी अब मैं देखती हूं कि त्यार हो गया रही है और आइस भी जन गया है इसके अब देखिए यह लिप बाम रेडी हो गया है और इसको मैं लगा के दिखा रही हूं कहीं भी बाहर जाने का थोड़ा सा निकाले फ्रीज से और इसको ऐसे लगाए लिपिस्टिक लगाने की कोई जरुवत ही नहीं है और यह आइस मैंने जो रोज से निकला था ना हूं उसको मैं आइस जमा ली हूं जब भी आप नहाने के बाद इसको एक बार अपने चेहरे म पूरा रेड रेड पिंग पिंग आपका चेहरा हो जाएगा गुलाब की तरह कलर आ जाएगा रोज लगाए और कहीं बाहर जाएगा तो आने के बाद फेस धोकर और इसको आप लगा लेंगे और रोज वाटर भी छिरत लेंगे